Hello investors and traders, welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में हम लोग डिस्कस करेंगे IFCI के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे अगर देखा जाए IFCI एक गवर्नमेंट ओन्ड NBFC है, मतलब non banking financial company, loan देने का काम करती है, डिपॉजिट एक्सेप्ट नहीं करती है। ये मेन एक कोर डिफरेंस होता है बैंक और NBFCs में। बैंक आपका जो डिपॉजिट होता है, जो आप पैसा जमा करते हो, वो भी एक्सेप्ट करती है, बट NBFC को ये चीज़ अलाउड नहीं होती है। तो वहाँ पे सिर्फ ये लेंडिंग का काम करते हैं और लेंडिंग से इंटरेस्ट रेट जो मिलता है वहीं से इनका यहाँ पे पैसा बनता है। अब यहाँ पे फिलहाल अगर देखो तो, तो मार्केट कैप है 6100 करोड़ की है। तो वैसे तो मिड कैप रेंज में, लेकिन फिर भी छोटी ही कंपनी में गिनी जाएगी यहाँ पे compare to other NBFCs obviously. यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ROC और ROE थोड़ी सी देखो बैंक्स में कम होती है ROC और ROE, उससे थोड़ी सी ज़्यादा आपको मिलेगी हाउसिंग Finance में और उससे थोड़ी सी ज़्यादा मिलेगी बाकी के जो NBFCs होते हैं। तो कंपेयर किया जाए अपने पीयर से तो कंपनी की एफिशिएंसी यहाँ पे एक्सेप्शनली लो है। और NBFCs का यही है कि अगर आपके मतलब बहुत ज़्यादा अगर एफिशिएंसी नहीं है, खास करके अगर गवर्नमेंट ओन्ड है तो बहुत ज़्यादा बिजनेस आपको नहीं मिलता है। और वो चीज़ आप लोग यहाँ पे कंपनी की सेल्स ग्रोथ पे भी देख सकते हो। यहाँ पे सेल्स ग्रोथ नेगेटिव के अंदर है, इवन दो प्रॉफिट ग्रोथ भले ही यहाँ पे पॉजिटिव है, लेकिन अगर अल्टीमेटली आपके सेल्स ग्रोथ यहाँ पे नेगेटिव है तो लंबे समय तक आप लोग पॉजिटिव में प्रॉफिट ग्रोथ नहीं कर पाओगे। अब यहाँ पे मार्जिन वाइज देखा जाए तो नेगेटिव के अंदर है, मतलब कंपनी यहाँ पे कहीं ना कहीं लॉस मेकिंग कंपनी है। नीचे आओगे तो यही चीज़ सेम चीज़ देखने के लिए मिलेगी कि 2017 से कंपनी ने कंसेक्यूटिव यहाँ पे लॉसेस यहाँ पे अपने बुक किए हैं, तो वो एक चीज़ देखने वाली है। ऑल्दो यहाँ पे अब लॉसेस कम होकर माइनस एटी सेवन पे आ रहे हैं ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ में, लेकिन अगर अल्टीमेटली अगर देखा जाए तो कंपनी अपने सेल्स लूज कर रही है। तो एक तरफ से बढ़ा के मार्जिन, दूसरी तरफ से सेल्स कम करके, ये चीज़ बहुत लंबे समय तक एक्सेप्टेबल नहीं होती है। तो अभी तक यहाँ पे कंपनी के अंदर कोई भी एक चीज़, कोई भी एक फैक्टर ऐसा नहीं नजर आया है जिसको हम लोग कह पाएँ कि इसके वजह से यहाँ पे कंपनी इन्वेस्टेबल है। अब यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न देखोगे तो 61 से बढ़ के 70 पे आया है। एफ आई की होल्डिंग यहाँ पे कम हुई है, डी आई की होल्डिंग दो, दस से आठ, दो परसेंट हो गई, मतलब आठ परसेंट कम हुई है सीधा सीधा यहाँ पे। गवर्नमेंट की डायरेक्ट होल्डिंग यहाँ पे 4% की है, पब्लिक की होल्डिंग 26% से कम होके 21% पे आई है। अब चार्ट्स पे देखा जाएगा तो चार्ट्स पे यहाँ पे एक ब्रेकआउट देखने के लिए मिला था। ब्रेकआउट के बाद आपको नेक्स्ट टारगेट यहाँ पे 32 का भी देखने के बाद मिल सकता है, क्योंकि यहाँ से एक ब्रेकआउट मिला, ब्रेकआउट के बाद कंपनी पॉज ली, पॉज लेने के बाद नेक्स्ट टारगेट आपको छोटा सा अगर देखा जाए तो इन वाले लेवल्स का देखने के लिए मिल सकता है, जो कि यहाँ पे 26% के आसपास। तो छोटा नहीं कहेंगे, मतलब डिसेंट टारगेट कहा जाएगा इसको। बट क्या आपको ट्रेड लेना चाहिए कि नहीं? अगर देखो सिर्फ चार्ट देख के अगर आप लोग ट्रेड लेते हो तो डेफिनेटली यहाँ पे ट्रेड कर सकते हो, बट इन्वेस्टमेंट पर्पज से किसी भी हिसाब से अगर आप लोग बाइंग करते हो या कभी भी मोमेंटम ट्रेड करते वक्त अगर आप लोग फंडामेंटल देखते हो तो उस हिसाब से आपको यहाँ पे बाइंग नहीं करनी चाहिए। देखो एक चीज़ आपको हमने हमेशा बताई है कि कंपनी के अगर फंडामेंटल्स बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं है तो वहाँ पे चार्ट पैटर्न भी कभी-कभी काम नहीं करता और फेल कर जाता है।
तो ये चीज़ एक देखने वाली होती है, हो सकता है ब्रेकआउट देके कंपनी नीचे भी आ जाए। तो इसलिए फंडामेंटली जब कंपनी वीक होती है तो वहाँ पे थोड़ा सा स्विंग ट्रेड लेना भी अवॉइड करते हैं, खास करके जब स्विंग ट्रेड यहाँ पे हमारी 50-60% की हो या 80% की हो। बट इस केस के अंदर अगर यहाँ पे देखोगे तो फिलहाल सिर्फ 25% का है और बेसिकली आप लोग मोमेंटम ट्रेड कर रहे हो तो उस हिसाब से यहाँ पे हमें लगता है कि एक ट्रेड आप लोग बना सकते हो। बस स्टॉप लॉस यहाँ से 5 से 10% से बड़ा नहीं होना चाहिए। जैसे फॉर इंस्टेंस मानते हैं कि अगर यहाँ पे कल एक ब्रेकआउट देखने के लिए मिल जाता है, कोई और नीचे स्विंग नहीं लगती है, तो यहाँ पे आप लोग अपना स्टॉप लॉस डाल के ट्रेड कर सकते हो। अब यहाँ पे विक तो है, लेकिन विक इग्नोर करके फिलहाल उसको थोड़ा सा ऊपर ला के यहाँ पे आप लोग इन वाले लेवल्स पे स्टॉप लॉस डाल सकते हो, जो कि आपका 24 वाले लेवल का होगा। तो 24 वाले लेवल पे स्टॉप लॉस डाल के यहाँ पे आप लोग ट्रेड में एंट्री कर सकते हो और यहाँ तक कि ट्रेड भी ले सकते हो। बट किसी भी तरह की फंडामेंटली अगर देखा जाए तो उतनी साउंड नहीं, तो इसीलिए इन्वेस्टमेंट पर्पज से थोड़ा सा दूर रहेंगे यहाँ पे। और बहुत बड़ा लंबा टारगेट भी चेस करने के लिए हमें नहीं लगता कि कंपनी इतनी सूटेबल है, तो उस हिसाब से भी थोड़ा सा दूर ही रहेंगे अभी यहाँ पे। इसी के साथ चलेंगे। ऑल्दो यहाँ पे कंपनी बॉटम आउट कर चुकी है, यहाँ से और नीचे जाना थोड़ा सा मुश्किल लगता है, लेकिन फिर भी बड़ा रिटर्न बनाना ऐसी कंपनी से थोड़ा सा मुश्किल होता है। तो इसी के साथ फिलहाल अभी चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना, बेल आइकन वाली नोटिफिकेशन बटन ज़रूर दबाना और अपना कैपिटल सेफ रखना। Okay bye.